मुंबई की सुरक्षा के लिए सरकार लाखों रुप्या खर्चा करती है ताकि मुंबई के लोग सुरक्षित रहे पर जो लोग मुंबई की सुरक्षा करते है उनके घरों का चूला जलना मुश्किल हो गया है मुंबई के अन्नाभाव साथे नगर बस्ती में रहने वाले संतोष गुप्ता जी जो पिछले 12 साल से होमगार पोस्ट के उपर काम करते है और उनकी सेलेरी साल में स्रीफ दो ही बार होती है हुआ है हमको रोज के हिसाब से चार सो है यानि की बारा हजार रुप्या हमको मांधन के हिसाब से दिया जाता है मिलता है महिने में महिने में नहीं मिलता हमको वेट करना पड़ता है चार चार पास पास महिना तभी जाके पढ़र मिलता हूँ एक साथ में नहीं मिलता हमको फशनार की समय नरा दिआ जाता है तो आपको गुजारा होता है कहां हो पाइदा करते हैं वा नहीं सबड़ा स मुझरा बारिश कर घंदी कि में भाजी का ऐसा तर्या यह इसके अब शबरशा नहीं पैटotta तो आपको इनिफर्म मिलता है इनिफर्म नहीं मिलता है तो पाच-पाच साल के बाद मिलता है तक अभी कभी नहीं आता है हमको खुद को खाइदना पड़ता है और आपके जूते जूते का तो अभी तक पता नहीं है तो तो पता है यह होंगार के जवान उनके लिए तो कायदे में ऐसा है कि यह अपने प्रशने भी खुद उठाने सकते इसलिए मैं होंगार की डूटी करके छोड़ चुका हूँ त अगर आज भी अगर हम उनको किमान वेतन काईदे के आनुसार वेतन नहीं देते तो मैं समस्ता हूँ कि आज भी हमरे आजाद भारत में वो होंगार एक ऐसे समस्ता जो बंदवा मस्दूर है हमादया प्रेक्षा यह है कि हमारा जल से जल टाइम से पागार मिले अब कंटीन्यू बंदवसों यह समस्या सिप एक संतुष गुपता जी की नहीं है पूरे महाराष्ट्र में जो 44,000 होंगार है यह उनकी समस्या है उनकी मदद करने के लिए आप कॉल कर सकते हैं मुंबई के डीजी को उनका नंबर है 022222-842-423 मुंबई से आमुलाल जरे इंडिया अनहड के लिए कर द दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि द सकते हैं मुंबई लिए इंडिया अन्हाट के लिए घ।